आंवले को अगर सुपर फ़ूड कहा जाए तो कुछ ज़्यादा नहीं है। और दोस्तों, वास्तव में सर्दियों के लिए आंवला सुपर फ़ूड ही है। सर्दियों में आंवला खाना शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। हालाँकि आप इसे किसी भी मौसम में खा सकते हैं, क्योंकि ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, स्किन को बेदाग बनाए रखता है। आंवले के अंदर सबसे ज़्यादा विटामिन सी होता है। 100 ग्राम आंवले में संतरे की तुलना में 10 से 30 गुना अधिक विटामिन सी होता है और हर दिन आंवला खाने से दिल की बीमारियों से बचा जा सकता है। और आंवले में पाए जाने वाला विटामिन सी एथेरोस्क्लेरोसिस जैसी बीमारी से भी बचाता है। इसके अलावा जिन लोगों की इम्यून सिस्टम कमज़ोर है तो दोस्तों उनके लिए आंवला एक रामबाण औषधि है, क्योंकि वायरस से लड़ने के लिए इम्यून सिस्टम को मजबूत होना ही चाहिए और आंवला आपके इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाता है। और इसके अलावा अगर आपके मुंह में अक्सर छाले हो जाते हैं तो आंवले से बेहतर इलाज कुछ नहीं है। गर्म पानी में आंवले का जूस मिलाकर इसे हर दिन पिएं, आपको कुछ दिनों में ही इसका असर दिखने लगेगा और बार-बार छाले होना बंद हो जाएंगे। हर दिन कच्चा आंवला खाने या जूस पीने से दांत और मसूड़े भी मजबूत होते हैं। इसके अलावा आंवले में क्रोमियम नाम का तत्व पाया जाता है, जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफ़ी उपयोगी है और डायबिटीज़ के मरीजों के लिए आंवला एक बेहतरीन फल है। आंवले में बहुत सारा फाइबर होता है और इसे बिल्कुल एक लिमिटेड मात्रा में ही खाना चाहिए। इसके अलावा आंवले में खून को साफ करने के भी बहुत सारे गुण होते हैं। इसकी वजह से मुहासों की समस्याएं दूर होती हैं, त्वचा बेदाग चमकदार होती है और आंवले में पाया जाने वाला विटामिन सी स्किन को हाइड्रेट रखता है, त्वचा की सूजन कम करता है, त्वचा की खराब हो चुकी कोशिकाओं में नई जान डाल देता है। और इसका सबसे बड़ा उपयोग है हर दिन आंवला हेयर क्लींजर से मसाज करने से रूसी की समस्या दूर होती है, बालों में चमक आती है। अगर आपके बाल रूखे हैं और समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो आंवले का तेल बालों में लगाएं, आपकी सारी समस्या जल्द ही दूर हो जाएगी। और जिन लोगों को एसिडिटी की समस्या है उनके लिए आंवला बहुत ही फ़ायदेमंद है। आंवले का पाउडर मिश्री के साथ मिलाकर खाना चाहिए या पानी में डालकर पिएं, तब भी एसिडिटी से राहत मिलती है। और पथरी की समस्या होने पर भी आंवला कारगर उपाय है। पथरी होने पर 40 दिन तक आंवले को सुखाकर उसका पाउडर बना लें और उस पाउडर को प्रतिदिन मूली के रस में मिलाकर खाएं। इस प्रयोग से कुछ ही दिनों से पथरी गल जाती है। इसके अलावा रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी होने पर प्रतिदिन आंवले के रस का सेवन करना काफ़ी लाभप्रद होता है। तो दोस्तों, इस तरीके से आंवले के बहुत सारे प्रयोग हैं जो आगे हम शेयर करते रहेंगे। आप भी चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए नई-नई जानकारियों के लिए।